नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का टारगेट फॉर IQ में। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Notification, साथ में syllabus और क्या इसकी कट ऑफ जाती है, क्या रणनीति रही है इसके प्रीलिम्स को निकालने को लेकर, इन सभी महत्वपूर्ण चीज़ों पर हम लोग डिटेल डिस्कशन करेंगे। और साथ में प्रीलिम्स में जीएस और लॉ पेपर्स में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, कहाँ तक आप लोगों को करंट अफेयर पढ़नी है और करंट अफेयर के साथ साथ आप लोगों को कौन-कौन से जजमेंट या सोर्सेज आपके पास होने चाहिए किताबों को, तो वो चीज़ें हम लोग आज डिस्कस करेंगे। चलिए वन बाय वन चीज़ें हम लोग देखेंगे। Jharkhand का जो पहले 2018-19 में Notification आया था और लगभग 21-22 तक ये फाइनल हुआ था। अब 2024 में Jharkhand का आप लोगों का बहुत जल्दी Notification देखने को मिलेगा। अगर मैं वैकेंसी की बात करूं तो लगभग 200 प्लस वैकेंसीज आप लोगों की Jharkhand में देखने के लिए मिल सकती हैं। ठीक है, पहली बात तो ये। और ये जो Notification आप लोगों का अगस्त या सितंबर तक आप लोगों का आ जाएगा। इसको लेकर सरकार काफ़ी काम कर रही है। Jharkhand लोक सेवा आयोग और Jharkhand सरकार भी बहुत सारे नोटिफिकेशंस जो हैं तरह-तरह के रिलीज़ कर रही है और कमीशन भी काफ़ी तेज़ी से काम कर रहे हैं। तो जैसे ही मुझे इनपुट मिला वैसे ही मैंने आप लोगों को वीडियो बना दी। अब इसमें देख लेते हैं कि इसमें भाई क्या-क्या आता है, क्या-क्या चीज़ें इसमें होती हैं। इसमें मैं पहले प्री की बात करूंगा। इस वीडियो में मैं बेसिकली प्री की बात करूंगा। और प्री में एक चीज़ मैं क्लियर कर दूं कि अभी Jharkhand में अभी तक क्या था कि नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और दूसरा ये था कि पुराने लॉज आ रहे थे, लेकिन अभी Notification आएगा, अगर Indian government new act criminal law enforce करती है तो डेफिनेटली ये भी जो है लागू इसमें हो जाएंगे। हालांकि Jharkhand जो प्रीलिम्स हुआ था अभी आप लोगों ने देखा उसमें तो नए एक्ट नहीं आए थे। तो सबसे पहले आप लोग दोनों ही एक्ट पढ़िएगा, लॉ जो क्रिमिनल लॉ है आपके वो दोनों पढ़िए प्री और Mains के हिसाब से, एंड जीएस और लॉ पेपर के हम वन बाई वन करके चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं। अब मैं सीधी बात कर लेता हूँ, इसमें प्री परीक्षा में दो पेपर आपके होंगे, पहला जीएस का होगा, दूसरा लॉ पेपर का होगा। अब जीएस के सब्जेक्ट की बात कर लेते हैं क्योंकि syllabus में ये चीज़ें खोल कर नहीं लिख रखी हैं। यदि आप प्रीवियस ईयर के पेपर देखेंगे या पढ़ेंगे तो ये चीज़ें बहुत डिटेल एक्सप्लेन नहीं है, केवल सब्जेक्ट के नाम दे रखे हैं। अगर जीएस पेपर की बात करें तो जीएस में आपको हिस्ट्री होगी और हिस्ट्री बस उन्होंने एक इतिहास लिख रखा है, भारत का इतिहास। तो इसमें तीनों हिस्ट्री आप लोगों को पढ़नी है, एंशिएंट हिस्ट्री और इसके साथ साथ आपको मेडाइवल एंड आपको मॉडर्न। तो ये हिस्ट्री आप तीनों आप लोगों को पढ़नी पड़ेगी। इसके साथ साथ Jharkhand का इतिहास भी मैं आगे आऊंगा इसी कॉलम में, उस पर भी चर्चा करूंगा। इसके साथ साथ ज्योग्राफी। अब ज्योग्राफी की बात करें तो ज्योग्राफी अगर बिहार की बात करें, यूपी की बात करें, खासकर जुडिशरी की, तो यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी आती है। परंतु Jharkhand देने वाले बच्चे इस बात को क्लियर समझ लेना कि यहाँ पर आप लोगों के इंडियन और इंडियन के साथ साथ आप लोगों को वर्ल्ड ज्योग्राफी भी पढ़नी पड़ेगी। जैसे इसमें कैपिटल और देशों के नाम मैचिंग में पूछ लिए थे, किम्बरले कहाँ पर है ये पूछ लिया था, तो इस तरह के क्वेश्चंस आप लोगों से पूछे जाएंगे। इसके साथ साथ आपकी जनरल साइंस, ठीक है, जो जनरल साइंस आपकी होगी तो जनरल साइंस भी आप लोगों की पूछी जाएगी, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और डेली लाइफ से रिलेटेड साइंस टेक भी आप लोग कह सकते हैं, तो ये भी आप लोगों से पूछा जाएगा। और ये जो पेपर होगा ना पूरा, ये भी बता दूं, इसमें हंड्रेड एमसीक्यूज आप लोगों के होंगे। पहला पेपर होगा, एक दिन में दो पेपर होंगे और हंड्रेड एमसीक्यू आप लोगों के आएंगे, और यही पेपर डिसाइड करेगा कि आप लोग मेरिट में क्लियर करोगे या नहीं करेंगे। इसके साथ साथ इकोनॉमिक्स इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा, एंड इसके इकोनॉमिक्स के साथ साथ यहाँ पर आपको पॉलिटी मिलेगा। कॉन्स्टिट्यूशन में इतना फायदा आप लोगों को रहेगा क्योंकि पॉलिटिकल पार्ट इसका जीएस पेपर में आएगा और एज ए लीगल जो केस लॉज और फंडामेंटल राइट से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशन है वो लॉ पेपर में आएगा। मतलब कॉन्स्टिट्यूशन को एक तरीके से आप कह सकते हैं कि दोनों पेपर में देखने को आपको मिलेगा, और साथ में ही साथ इसमें भरपूर मात्रा में करंट अफेयर भी मिलेगी, मतलब करंट अफेयर भी आप लोगों को मिलेगी और इस करंट अफेयर को भी आप लोगों को तैयार करना पड़ेगा। तो ये था प्री का। अभी प्री में जीएस प्री में एक चीज और रहेगी मेजर, लगभग 10 से 15 क्वेश्चन आप लोगों के Jharkhand स्पेसिफिक आप लोगों को देखने के लिए मिल सकते हैं, मतलब Jharkhand राज्य से रिलेटेड जो जीके है। अब इसमें ये सारे ऊपर के सब्जेक्ट इंक्लूड मानिए, जैसे Jharkhand की करंट अफेयर, Jharkhand की पॉलिटी, Jharkhand की हिस्ट्री, Jharkhand की ज्योग्राफी या Jharkhand की इकोनॉमी और Jharkhand की करंट अफेयर, तो वो इसके अंतर होगा। मीन्स कि आपको जीएस जो प्रिपेयर करनी है वो Jharkhand को पैरेलल रख के पढ़नी है कि Jharkhand की हिस्ट्री, ज्योग्राफी, Jharkhand की स्पेशल जीके भी ये आपको पढ़ना है। और कुछ इसमें लास्ट में अगर आप देखेंगे तो स्टैटिक जीके भी आप लोगों का आएगा। स्टैटिक में ये कि कौन सा बड़ा है, कौन छोटा, कौन पहला, कौन अंतिम, इस तरह के आंकड़ा, डेटाबेस चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये था जीएस पेपर की जो हम लोग बात कर रहे हैं, और इसको लेकर टारगेट फॉर IQ पे हम लोग पच्चीस जून से, आप लोग जो इस वीडियो को पहले देख रहे हैं तो पहले इसे बाद में भी ज्वाइन कर सकते हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर हमारे मिल जाते हैं। एक न्यू बैच स्टार्ट हम लोग कर रहे हैं पच्चीस जून से, न्यू बैच सुबह आठ बजे से। तो जो लोग इसे ज्वाइन करना चाहते हैं जीएस पेपर को लेकर तो कर सकते हैं जीएस पेपर के लिए। और लॉ पेपर के लिए भी हम लोग पच्चीस जून से भी, लॉ पेपर प्री के लिए भी हम लोग पच्चीस जून से स्टार्ट कर रहे हैं शाम को चार बज के पंद्रह मिनट पर, ठीक है। इसको ममित सर कराएंगे, इसको मैं कराऊंगा, और इसमें आठ से नौ आपकी जीएस की एक स्पेसिफिक क्लास होगी एक सब्जेक्ट की, और साढ़े ग्यारह से साढ़े बारह बजे इसमें करंट अफेयर चलेगी। करंट अफेयर को हम साथ के साथ याद करेंगे, ठीक है। इसमें वन बाई वन करके सारे सब्जेक्ट हम जीएस के देखेंगे। अभी हम प्रीलिम्स फोकस इस बैच को जो है पढ़ने वाले हैं, और लॉ बैचेस में प्रीलिम्स फोकस रहेगा। अब चलिए पहले बात कर लेते हैं अपने लॉ पेपर्स की। तो लॉ के में भी जो आप लोगों के हंड्रेड एमसीक्यू देखने के लिए प्यारे बच्चों मिलेंगे। अगर लॉ पेपर होगा ये ये भी प्री में, तो इसमें भी आपको हंड्रेड एमसीक्यू देखने के लिए मिलेंगे, और इसमें आप लोगों को आईपीसी, आईपीसी मीन्स यानी बीएनएस, ये दोनों आपको पढ़नी पड़ेंगी, ओल्ड एंड न्यू। एंड आप लोगों को एविडेंस एक्ट, और एविडेंस एक्ट की बात करें तो आपको भारतीय साक्ष्य अधिनियम बीएसए, और तीसरा आपको सीआरपीसी 1973 यानी आपकी बीएनएसएस, और चौथा आपका वो है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। तो मैंने कहा था ना कॉन्स्टिट्यूशन दोनों पेपर में देखने को मिलेगा, और ये चारों सब्जेक्ट आपके 100 एमसीक्यूज आप लोगों के आएंगे। ये प्री का सिलेबस हो गया आपका GS as well as mains का। तो ये आपको इसी को स्ट्रेटजी बना के इसकी तैयारी करनी है। लैंग्वेज भी Mains की बात मैं अलग वीडियो बनाऊंगा Mains को लेकर। ऐसे Mains में एक मोटे तौर पे बता दूं, लैंग्वेज का पेपर होता है जो क्वालिफाइंग नेचर का होता है, और एक जीएस का पेपर होता है Mains का, और बाकी लॉ के इंडिविजुअल पेपर होते हैं, ठीक है। उसको लेकर मैं डिटेल डिस्कस, वीडियो लंबी हो जाएगी तो इसलिए नहीं बना रहा हूँ। अभी हम लोग प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बात करेंगे और बाद में एक इंटरव्यू होता है इसमें और फिर सिलेक्शन हो जाता है। तो ये था हमारा, इसको लेकर अभी टारगेट फॉर IQ पे ट्वेंटी फिफ्थ जून को नया बैच स्टार्ट हो रहा है। तो जो लोग करना चाहते हैं, बाईलिंगुअल होगा, लाइव होगा, रिकॉर्डेड एक्सेस कर सकते हैं। ऐसे वो लोग जो सर्विस में, गवर्नमेंट जॉब है या फिर प्राइवेट जॉब करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो वो ज्वाइन कर सकते हैं। रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल इन क्लासेस की रहेगी। इसमें NOTES, टेस्ट, सीरीज सारे कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम लोग देंगे जो पीडीएफ फॉर्मेट में होगा, और क्लास में ही प्रॉपर तरीके से आप लोगों के NOTES बनाए जाएंगे। आप लोगों ने देखा होगा पहले भी जिसमें गरिमा पांडे रैंक 2 है, वो भी हमारे जीएस पेपर प्री Mains के मेंबर रह चुके हैं। और आप हमारे ऐप पर विजिट करके इस कोर्स को परचेस कर सकते हैं, या इस नंबर पर व्हाट्सएप या कॉल करके भी आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और इसमें हमने क्या करा है कि इसमें जो टॉप 50 पहले 50 बच्चों को, जो भी पहले 50 बच्चे हैं, स्टूडेंट हैं, इस बैच में एनरोल्ड होंगे, उनके लिए हम लोगों ने 10% जो है वो ऑफ भी रखा है, 10% ऑफ रखा है। जीएस पेपर की फीस 4000 है कंप्लीट प्री के लिए, और लॉ पेपर की फीस जो है वो 3000 है कंप्लीट। ऐप पर जाइए, चेकआउट करिए, डिटेल आपको मिलेगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी। और ये strategical only focus jharkhand APO के लिए इस बैच को हम लोग करेंगे, वन बाई वन एक एक सब्जेक्ट को पूरा कंप्लीट करेंगे, जिसमें लॉ में 2 ईयर के लेटेस्ट जजमेंट, आपके लीगल जीके सब आपको मिलेगा। एंड करंट अफेयर हम लोग इसमें दो डेढ़ साल की कवर करेंगे, इंक्लूडिंग Jharkhand करंट अफेयर। और इसमें सभी टेस्ट ऑनलाइन होंगे आपके जीएस के as well as law, and online के बाद आपको पीडीएफ मिल जाएगी। एंड सभी टॉपिक वाइज और सब्जेक्टिव वाइज टेस्ट पेपर भी आपके वीकली कंडक्ट होंगे। आप टीचर से कम्युनिकेट कर सकते हैं, क्लास में डिस्कस कर सकते हैं, बोथ लैंग्वेज में क्लासेस होंगी। स्टडी मटेरियल भी आप चाहो तो हिंदी वालों को हिंदी में मिलेगा, इंग्लिश वालों को इंग्लिश में मिलेगा। यदि आप लोगों की कोई और क्वेरी है तो आप प्लीज़ इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कॉल करके ज़रूर पूछिएगा। और पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में भी रख सकते हैं। Thank you.